नमस्कार दोस्तों, वीडियो में देखेंगे दोस्तों Route Mobile के शेयर में 30 अक्टूबर के लिए क्या क्या लेवल से टारगेट को ध्यान में रखना है। दोस्तों नोटिस कर सकते हो Route Mobile का हम देख रहे हो वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट लगा हुआ है। स्टॉक यहाँ से क्लियरली एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू कर रहा था और यहाँ पे स्टॉक ने एक हाई लगाया, देख सकते हो प्राइस से टू थ्री नाइन फाइव को हाई लगाया। हाई लगाने के बाद स्टॉक में क्लियर गिरावट यहाँ पे देखने को मिला, ठीक है। तो इसके बाद स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद दोस्तों को नोटिस करेंगे 1580 में इसका एक रेजिस्टेंस लाइन था। स्टॉक इसके ऊपर जो है एक ही कैंडल जो है क्लोजिंग दिया था, लेकिन यहाँ से आप कैंडल को अगर देखेंगे शैडो बड़ी बड़ी ऊपर के साइड में बना है, जो कि वीकनेस का सिग्नल दिया। फिर स्टॉक ने ब्रेकडाउन करके नीचे आ गया। लेकिन थोड़ा सा अगर ध्यान देंगे दोस्तों स्टॉक में यहाँ से भी एक अप ट्रेंड की अभी शुरुआत होता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि स्टॉक एक सपोर्ट लाइन से सपोर्ट लेके ऊपर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, राइट। तो अभी के लिए इसके सामने सत्रह सौ चौवन का एक रेजिस्टेंस लाइन है, जैसे इसको ब्रेकआउट करेगा इजीली आपको टारगेट 1925 का देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट टारगेट आपको यहाँ पे तेईस सौ पंचानवे का जो हमने लाइन ड्रॉ किया वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसी को अगर हम डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट को अगर नोटिस करते हैं तो दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे 1600 में एक रेजिस्टेंस लाइन है। अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो ऊपर का जो टारगेट हमने बताया वही देखने को मिलेगा। सपोर्ट लाइन की बात करें तो पंद्रह में देखने को मिल रहा है और काफ़ी समय से अगर आप नोटिस करेंगे इन्हीं एक रेंज बनाया है और इसी रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। संभावना यही रहेगा कि स्टॉक अपने ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेके ही ब्रेकआउट देगा, राइट। तो ब्रेकआउट के बाद ये धमाका आपको ये टारगेट ईजिली देखने को मिल जाएगा। और इसके बीच में अगर ये स्टॉक अगर ब्रेकडाउन करता है, यानी कि अगर डाउन साइड में आता है, कई लोग बोलते हैं कि दोनों साइड का क्यू क्यू व्यू बताते हो, भाई ये दोनों साइड का व्यू बताना ज़रूरी होता है Stock Market में। शायद आपने आ, सम, समझे नहीं होंगे, आपको पता होगा जब कोई स्टॉक में आप एंट्री लेते हो, अगर आप इंट्राडे करते हैं मान लीजिए, तो उसमें स्टॉप लॉस लगाते हो। फिर आप, मैं पूछूंगा स्टॉप लॉस क्यों लगाते हो, अगर आपको पता है कि स्टॉक ऊपर जाएगा स्टॉप लॉस क्यों लगाते हो, है ना। तो बात थोड़ा सा गलत होता है, स्टॉप लॉस भी ज़रूरी है मार्केट में। इसी तरह अगर आप इन्वेस्ट भी करते हो तो भी आपको ये भी देखना चाहिए कि अगर नीचे भी जा रहा है, लॉस में जा रहा है तो किधर जा सकता है, ध्यान रखना। और इस तरीके से कमेंट मत करना कि दोनों साइड का क्यों बताते हो, है ना। थोड़ा समझने मतलब ध्यान लगा के कमेंट भी करना, ठीक है। अब बाकी समझ में आ गया आपको जो मैंने यहाँ पे बताया। वीडियो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज बनाया गया है, स्टॉक में बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं। धन्यवाद।